Hey, what's up? Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Komal and आप सभी को ईद मुबारक। I know जब तक मैं ये वीडियो डालूँगी तब तक ईद निकल चुकी होगी, लेकिन कोई बात नहीं, अगली ईद के लिए आपके ये makeup look काम आएगा। सो, आज का वीडियो आप लोगों को पता चल ही गया होगा टाइटल एंड थंबनेल देख के। सो, आज का वीडियो होने वाला है black smoky eye look. So I hope आप लोगों को ये makeup look अच्छा लगा हो। सो, चलिए देखते हैं मैंने ये लुक कैसे क्रिएट करा। So let's go.
Face wash करने के बाद मैंने बायोटिक का कुकुम्बर टोनर यूज़ किया था और काफ़ी ज़्यादा ड्राई स्किन थी मेरी तो मैंने वैसलीन का बॉडी लोशन ही लगाया था। फिर मैंने सनस्क्रीन लगाया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धूप थी और लिप्स को मॉइस्चराइज़र करने के लिए वैसलीन यूज़ की थी। सबसे पहले मैंने मेकअप स्टेप में इनसाइट का three in one primer use किया जो कि मेरे ओपन पोर्स को क्लोज़ कर देगा और एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्राइमर था, मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर मैंने आई शेडो करना था तो आई बेस लगाया था, कंसीलर लगाया स्विस ब्यूटी का, उसे अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड किया और ऊपर से फिर मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर लगाया मेबलिन फिटमी का। आई मैजिक की पैलेट लेकर उसमें से जो भी सबसे लाइट शेड था ब्राउन कलर का, वो मैंने अपने ब्रश पर लिया था और फिर मैंने उसे अच्छे से अपने आईज़ पर लगा दिया था, एकदम ब्लेंड कर दिया था उसे एकदम अच्छे से। फिर मैंने काजल ली थी, ये काजल I think Swiss beauty की थी जो कि काफ़ी अच्छी थी, इसका पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छा था। मैंने अपने आइज़ पर उसे अच्छे से लगा दिया और ब्रश की हेल्प से उसको थोड़ा बहुत ब्लेंड कर दिया। फिर मैंने पैलेट से ब्लैक कलर का आई शेडो लेकर उसे मैंने अच्छे से अपनी आइज़ पर ब्लेंड किया। जो थोड़ा अलग अलग लग रहा था ना, ब्लैक काजल मैंने यूज़ की थी वो और ब्लैक कलर एकदम ब्राउन कलर का आई शेडो यूज़ किया था, वो एकदम अच्छे से ब्लेंड हो जाए इसीलिए इसके लिए मैंने ब्लैक कलर का आई शेडो का यूज़ किया था और काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो भी गया था और पैलेट तो माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। फिर मेरी आँखों की पलकें काफ़ी छोटी छोटी होने के कारण मैंने मेबलिन फिटमी का हाइपर कर्ल मस्कारा यूज़ किया और आइज़ कंप्लीट करने के बाद मैंने फेस पर सबसे पहले एले गर्ल का कंसीलर कंसीलर यूज़ किया जो कि रेड कलर में था। रेड कलर के कंसीलर से आपके फेस पे जितनी भी पिगमेंटेशन है, पिंपल्स है, जो भी प्रॉब्लम है टैनिंग की या फिर जो भी, वो सब हाइड करने के लिए होता है, आप उसे यूज़ करें। और फिर मैंने उससे कंसीलर लगाया अपने अंडर आई पर, जो क्योंकि मेरे काफ़ी ज़्यादा डार्क सर्कल्स थे और जहाँ भी मुझे ब्लैक ब्लैक लगा वहाँ पर मैंने लगाया। फिर मैंने उसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड किया और अंडर आई के नीचे हमेशा छोटे ब्यूटी ब्लेंडर से है ब्लेंड करें क्योंकि काफ़ी अच्छा होता है। फिर मैंने पीएसी का फाउंडेशन लिया जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। आ, मुझे यही फाउंडेशन अपने फेस पे सूट करता है और मेबलिन वगैरह के फाउंडेशन यूज़ करती हूँ तो उनसे मेरे पिंपल्स वगैरह निकल आते हैं तो मैं उन सबको अवॉइड करती हूँ, बस पीएसी का ही यूज़ करती हूँ। फिर मैंने सबसे पहले ब्रश की हेल्प से अपने फाउंडेशन को ब्लेंड किया फिर और काफ़ी अच्छे से सेटल हो जाए इसके लिए मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की भी हेल्प ली थी।
और फिर मैंने अच्छे से जहाँ जहाँ मुझे स्वेटिंग होती है वहाँ मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर लगाया और अंडर आई पर मैंने ब्लैक काजल लगाई। फिर उससे ब्लैक कलर के आई शेडो के साथ ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करते हुए लगाया। काजल को एकदम अच्छे से मर्ज कर लिया था। फिर काजल लगाने के बाद मैंने स्विस ब्यूटी का पैलेट से ब्लश लगाया अपने चिकबोन पर और सेम पैलेट से मैंने कॉन्टोरिंग भी की थी और उसी सेम पैलेट से वो हाईलाइटिंग की की हाईलाइटिंग की थी जो क्योंकि ये पैलेट मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसका पिगमेंटेशन बहुत अच्छा है। फिर मेकअप करने के बाद मैंने किस ब्यूटी का सेटिंग स्प्रे लगाया और हाँ मेबलिन की लिपस्टिक लगाई। ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गई थी बट फिर मैंने छोड़ दिया, चलो कोई ना, क्योंकि इसे हटाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, मेरा मेकअप ख़राब हो जाता तो मैंने नहीं हटाई। फिर ये था मेरा आखिरी का लुक। तो मुझे तो ये लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप लोगों को ये लुक अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Thank you for watching this video. I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। बाय।